यहाँ पे अपन लिखा था एक लाख रुपए कि मुझे साल के एंड तक यानी ट्वेल्थ के एंड तक मुझे एक लाख रुपए अपने खुद के बैंक अकाउंट में करने थे। सो, <laughs> अभी हुआ क्या है, जो मैं लॉ ऑफ अट्रैक्शन करता हूँ जो भी रहता है, सो, जैसे कि जो भी मैंने लिख के रखा है यहाँ पे 95% आपको शायद कैमरे में उल्टा दिख रहा होगा क्योंकि सेल्फी कैमरे से कर रहा हूँ। सो यस, एक लाख मैंने क्रॉस कर लिए हैं। जैसे कहता है दिसंबर भी कंप्लीट नहीं हो पाया, इट्स लाइक ट्वेंटी सिक्स नवंबर और दिसंबर तो चालू भी नहीं हुआ है। सो ये सब हुआ है दस दिन के अंदर।
ये क्लिप आज से तीन साल पहले की, जब मैं ये सोच रहा था कि कैसे मैं एक लाख रुपए कमाऊं और मैं उसकी वीडियो बना रहा था। हे, मेरा नाम aryan tripathi है, मेरी उम्र उन्नीस साल है। आज मैं एक अपनी एजेंसी रन कर रहा हूँ, एक SAAS platform build कर चुका हूँ जहाँ पे हम अपने clients के लिए 248 करोड़ रुपीस का revenue generate कर चुके हैं। आज जो मेरी Marketing company है और जो SAAS platform हम बिल्ड कर रहे हैं उसकी वैल्यूएशन 50 करोड़ से ज़्यादा की है। बट ये करोड़ों की बात आज से सात साल पहले चालू होती है जब मैं बारह साल का था। मेरे पापा एक security incharge थे, उनकी सैलरी उस टाइम आठ हज़ार रुपये थी। मम्मी एक छोटा सा school चलाती थी जिसकी फ़ीस पचास से साठ रुपये हुआ करती थी। बीस तीस बच्चे पढ़ा करते थे, कुछ इतना बड़ा मैसिव school नहीं था। तो छोटी फैमिली थी, एक छोटी Middle class family थी, बट सपने बहुत बड़े थे। मेरे आसपास के दोस्त दो तीन साल मुझसे बड़े थे, उनके पास कंप्यूटर हुआ करता था, मैं उनके घर पे देखता था, वो गेम खेला करते थे। मेरी भी बहुत इच्छा थी, बट कभी भी घर वालों से मांगने की हिम्मत नहीं हो पाई। मुझे पता था कि अभी मेरी फैमिली इतना अफोर्ड नहीं कर सकती है। बट एक टाइम आता है पूरे साल में जो कि होता है बर्थडे, जहाँ पे आप घर वालों से कुछ मांगते हो। मेरे केस में ये होता था कि मैं साल में मैं कुछ भी एक बार मांगूँ, मेरे घर वाले मुझे दिलाते थे। तो मैंने इस बार हिम्मत करी और मैंने घर वालों पे बोला कि मेरे को एक कंप्यूटर चाहिए। घर वाले ने बात करी, एक भैया से थर्ड हैंड कंप्यूटर लिया, वो हमारे पास आ गया, कुछ उनकी बात हो गई कि एक दो महीने में पेमेंट कर देंगे। अब मेरे पास कंप्यूटर आ चुका था, एक डब्बा सा कंप्यूटर था, बड़ा सा, जिसके लिए हमारे पास टेबल भी नहीं थी, तो हमने ज़मीन जो रहती ना बिल्कुल नीचे बैठ के, तो वहाँ पे हमने पूरा सेटअप बना के रखा हुआ था। बट बिना इंटरनेट के कंप्यूटर अभी अधूरा था। उसी बर्थडे पे मैं अपने जो बड़े रहते हैं उनका आशीर्वाद लेने के लिए हम पैर छूने जाते हैं, उसके बदले हमें, बदले में तो नहीं बट एज ए जेस्चर हमारे जो बड़े रहते हैं हमें कुछ पैसे देते हैं। तो मेरे दादाजी थे, मेरे ताऊ थे, मेरे चच्चू थे, तो सब मिला के मेरे पास हज़ार रुपये हो चुके थे। दूसरी सुबह सत्रह किलोमीटर दूर नीलबड़ जो मेरा एक गांव था, उससे दूर जो भोपाल का मेन एरिया है, वहाँ पे मैं पापा के साथ जाता हूँ स्कूटर पे। स्कूटर पे पीछे टायर हुआ करता था, उसको पकड़ के बैठा हुआ हूँ और मैं पूरा इमेजिन कर रहा हूँ कि कैसे क्या क्या मैं देखने वाला हूँ, ये वाला गेम डाउनलोड करूँगा, स्पेस दबा के लात मारेंगे, बहुत मज़ा आने वाला है, बहुत एक्साइटेड हूँ मैं। वहाँ पे पहुँचते हैं उस दुकान पे और मैं पूछता हूँ कि भैया नेट सेटर है, वो बोलते हैं तेरह सौ रुपये का। मुझे पता था कि सिर्फ हज़ार रुपये है मेरे पास। मैं पापा की तरफ देखता हूँ और पापा बोलते हैं कि चलो और दुकान पे पूछ के आते हैं। उतने में ही जो भैया उधर काम करते थे वो बोलते हैं कि भैया ये सबसे सस्ता वाला यही है।
मैं वापस पापा की तरफ देखता हूँ, पापा हज़ार रुपये निकालते हैं और सौ रुपये और निकालने के लिए थे। अब वो क्यों निकालने के लिए थे और सोच क्या रहे थे वो मुझे और सिर्फ पापा को पता था, क्योंकि हम सत्रह किलोमीटर दूर से आए, स्कूटर में पेट्रोल है, हम वापस जा पाएंगे नहीं जा पाएंगे नहीं पता। पापा सौ रुपये मिलाते हैं और बोलते हैं कि ग्यारह सौ रुपये हो जाएगा। तो अंकल भी बोलते हैं, जो वहाँ पे दुकान के मालिक रहते हैं, वो कहते हैं कि चलेगा। ग्यारह सौ रुपये दिए, हमने नेट सेटल लिया। और अब जो मेरा प्रोस्पेक्टिव था कि मुझे बहुत इंजॉय करना था, गेम खेलने थे, मुझे कोडिंग से हैंग करना था, किसी का पाइथन में बना के कंप्यूटर हैंग हो जाया करते थे, वो करना था। अब मेरा पूरा प्रोस्पेक्टिव चेंज हो चुका है। अब मुझे सिर्फ और सिर्फ पैसा कमाना था कि आज के बाद अगर पापा को कुछ भी पैसा खर्च करना हो तो वो सोचे नहीं, चाहे लाखों रुपए वो खर्च कर दें, उनको सोचना नहीं पड़े कि क्या मैं इसको खर्च करूं या नहीं करूं। जस्ट नेट सेटल लेके आते हैं, अगली सुबह मैं बैठ जाता हूँ, क्योंकि रात को उस टाइम नेट नहीं चलता था, थ्री जी का ज़माना हुआ करता था, रात को नेट नहीं चला, सुबह पूरा सेटल करा। सुबह मैंने सर्च करा how to earn money, YouTube बहुत टाइम ले रहा था लोड करने के लिए, तो डायरेक्टली गूगल पे सर्च करा हाउ टू अर्न मनी। वहाँ पे मेरे को मिला एक ब्लॉग जहाँ पे वो बंदा बोल रहा था कि मैं डेली पाँच सौ रुपये कमा रहा हूँ यूट्यूब से। मेरे लिए तो महीने भी पाँच सौ रुपये आ जाए बहुत बड़ी बात थी। वहीं पे मैं लग जाता हूँ कैसे एडिटिंग करते हैं, कैसे फ़ोटोशॉप चलाते हैं। वो कंप्यूटर पूरा डब्बा पड़ा हुआ था, उसमें इंस्टॉल करना ही सॉफ्टवेयर को एक बहुत बड़ी बात थी। जैसे तैसे सब चीज़ इंस्टॉल होती है और मैं वीडियो एडिटिंग करना चालू कर देता हूँ, मैं अपना चैनल चालू कर देता हूँ। ये कहानी चलती जाती है, डेढ़ सौ वीडियोस बना देता हूँ, टेक वीडियोस, जहाँ पे मैं बताया करता था कि फ़ोन में क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या कौन से क्या लेना चाहिए, और जो मैं सीख रहा था कि वीडियो एडिटिंग कैसे करते हैं वही मैं उनको सिखा दिया करता था। तो मैं सीखते भी जाता था और सिखाते भी जाता था, ऐसे चलता रहा। और डेढ़ सौ वीडियोज़ के बाद मेरे एडसेंस अकाउंट में सात डॉलर थे, चार सौ नब्बे रुपये के करीब, जो कि मैं खुश था कि ओके पाँच सौ रुपये जो सोचा था वो चीज़ आ चुकी है। बट अब मैं ये सोचता हूँ कि मैंने ये चार सौ नब्बे रुपये कैसे कमाए, यूट्यूब ने चार सौ नब्बे रुपये मुझे दिए कैसे हैं। तो मैं वापस सोचने लग जाता हूँ और मैं फिगर आउट करता हूँ कि एक ब्रांड रहता है, जैसे कि आपने ये वीडियो देख रहे होगे, इससे पहले आपको एक ऐड आया होगा। एक ब्रांड यूट्यूब को पैसे देता है, यूट्यूब 45% कमीशन अपना रखता है, 55% क्रिएटर को देता है, बहुत सारी चीज़ें करता है एक ब्रांड, बट वो तब भी पैसे कमा रहा है। तो मेरे दिमाग में ये हिट हो चुका था कि अगर मुझे ज़िंदगी में कभी भी पैसा कमाना है, एक अच्छा मोटा पैसा कमाना है, तो एक प्रोडक्ट और सर्विस को मुझे बेचना सीखना पड़ेगा। जो मेरा एक टेक चैनल था उस पर मैं वीडियोस डाला करता था, उस पर मेरे पाँच हज़ार सब्सक्राइबर थे और मेरे लोकल एरिया में लोग जानने लग गए थे, क्योंकि ये जियो का ज़माना नहीं था, ये जियो से पहले का ज़माना था जहाँ पे पाँच हज़ार सब्सक्राइबर भी होना एक सेलिब्रिटी वाली फील थी। वहीं पे एक दिन मैं आ रहा था अपने स्कूल से, मैं उतरा चौराहे पे और चलते रहा, तो एक भैया ने बोला और बाबा कैसे हो? तो वहाँ पे मुझे बाबा बाबा बोलते थे, कैसी चल रही है वीडियोस।
तो उन्हें एक चीज़ बोला, बाबा कितने पैसे कमा रहे हो? तो जस्ट मैं उनको समझाता हूँ कि पैसे ऐसे रहते हैं कि ऐड जितना आता है उससे पैसे कमाते हैं, क्योंकि उन लोगों को यही लगता था कि सब्सक्राइबर जितने होंगे उतना पैसा कमाओगे, हर महीने पैसा आएगा। थोड़ा सा समझाता हूँ और वहीं पे मेरे को एक पॉइंट हिट होता है कि मुझे एक सर्विस या प्रोडक्ट बेचना था। अभी तक मैं बहुत सारी मार्केटिंग वीडियोस देख चुका था कि कैसे किसी को पिच करना है, क्या सेल करना है, और उसी टाइम मैं बोलता हूँ भैया आप भी वीडियो बनाओ ना। वो एक्साइटेड हो जाते हैं, बाबा कैसे करें अपन? तो मैं उनको बताता हूँ कि मैं शूट कर दिया करूँगा, एडिट कर दिया करूँगा। अब इस टाइम पे ना मेरे को कैमरा चलाना आता था, ना मेरे को म्यूज़िक वीडियो एडिट करनी आती थी। अभी तक मैं सिंपल सिर्फ ट्रिम और जस्ट चिपका दिया करता था वीडियोस को। मैंने जस्ट अपॉर्चुनिटी आई और उसको ले लिया। आपने बहुत बार सुना होगा कि आपके पास अपॉर्चुनिटी आए, उसको मना नहीं करना चाहिए। जस्ट आप पहले उसके लिए हाँ कर दो, उसको सीखने के लिए काम चालू करो, होगा तो ठीक है आपको पैसे मिलेंगे, नहीं हुआ तो आपको कुछ लर्निंग तो मिलेगी। बस वही मैंने दिमाग में लगाया। मैंने बस उनसे बोला कि आप आ जाना और एक कैमरे की जुगाड़ कर लेना कि जिससे शूट करना है। तो वो सब उनके पहचान थी, वो चौराहे पे बैठा करते थे। तो चौराहे वाले भैया आपको पता ही है सब जुगाड़ू होते हैं, वो ले आए और हम सैटरडे और संडे शूट करने जाते थे। अब जो पहला शूट था उसमें मेरे को पता भी नहीं था कैमरा कैसे चलाना है, तो मैं साइड में वीडियो देख रहा हूँ कि हाउ टू ऑपरेट निकॉन, <clears throat> क्योंकि मैंने कैनन का कैमरा चलाना सीखा था और भैया जो लेके आए थे वो निकॉन का था। तो मैं वो देख रहा हूँ कि कैसे शिफ्ट करना है। अब बहुत सारी गलतियाँ भी हो जाया करती थी, तो स्टार्टिंग की कुछ वीडियोस मेरी गई हैं कि ब्लर आई है, वो फोकस नहीं हो पाया है। तो मैं बोलता बाबा ये इफेक्ट है। <laughs> तो जब वो पूछते थे तो मैं अपनी गलती को भी एक फीचर बता दिया करता। अब मैं सर्विस बेचने लग गया था और जो कनेक्टिंग द डॉट्स वाला खेल था वो चालू हो गया था। अब एक दिन रात को मेरे को ईमेल आता है, I want to buy your channel. मुझे लगा ये हैक करना चाहता है, ये ईमेल पे जो कर रहा है। मेरी उस टाइम इतनी इंग्लिश अच्छी नहीं थी, तो मैं कुछ बड़ा सेंटेंस तो नहीं लिख पाया। मैंने डायरेक्ट उसको लिखा नाइन हंड्रेड डॉलर। मैं भी मजाक करने लगा क्योंकि उसने मजाक कर रहा था। उसने बोला सेंड योर पेपाल आईडी, क्योंकि मैं बहुत सारी ऑनलाइन वेबसाइट पे फ्रीलांसिंग करने के लिए डाल के रखा था, तो मेरी पेपाल आईडी बनी हुई थी। मैं उसको पेपाल आईडी सेंड करता हूँ और मेरे पास एकदम से नोटिफिकेशन आता है नाइन हंड्रेड डॉलर क्रेडिट। ये एक ऐसा टाइम था, मेरे को लगा यार ये क्या था, ये तो एक्चुअल नोटिफिकेशन आ रही है। तो मैं बहुत टेक्निकल बंदा था, तो मैं ईमेल देख रहा हूँ क्या सच में पेपाल डॉट कॉम से ही आया है ईमेल। मैंने सब चीज़ देखी और सच में मेरे पास पैसे थे। तो मैंने घर वालों को एक लाख रुपए दे दिए कि लो छत डलवा लेते हैं। कुछ पैसे थे तो आईफोन ले आए, मैकबुक ले आया, एफडी करा के मैंने क्रेडिट कार्ड बनवा लिया। इस बंदे से मैंने कम से कम पाँच से छः लाख रुपए कमाए। बट अब यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल था कि ये बंदा करता क्या है। मैंने उसको मैसेज भेजा कि आप करते क्या हो। आजकल बहुत वीडियोस वायरल होती है, what you do for your living. मैंने उस टाइम वो क्वेश्चन पूछा कि करते क्या हो, तो उन्होंने बोला मैं Dropshipping करता हूँ। तो मैंने कहा मैं कैसे सीखूँ। उधर से आया मेरा एक कोर्स है जो कि एडिटेड नहीं है, आप एडिट कर दो और मैं आप सीख भी लोगे, मेरा कोर्स भी एडिट हो जाएगा, दोनों के लिए विन विन सिचुएशन है। अब मेरी इंग्लिश अच्छी नहीं थी, वापस अपॉर्चुनिटी आई थी, मैंने उसको ग्रैब करा, मैंने कहा देखते हैं। मैंने उसको एडिटिंग करना चालू कर दिया, मेरी उससे इंग्लिश भी इंप्रूव हो गई, मेरे को Dropshipping के बारे में भी पता चल गया। और उस कोर्स में हो क्या रहा था, वो दो हज़ार डॉलर लगाता था, दूसरे दिन चार हज़ार डॉलर हो जाते थे, आठ हज़ार डॉलर। और यहाँ पे मैं अपने सपने देख रहा हूँ कि भाई दो लाख लगाना है, चार लाख होने, चार लाख से आठ लाख, ये पैसा, ये गाड़ी, ये घर, पूरा सेटल सा बहुत लग रहा था कि मैं फाइनेंशियली इंडिपेंडेंट हो चुका हूँ, अब मुझे स्कूल भी कंप्लीट करने की ज़रूरत नहीं है। यही होता है, तीन महीने बाद मेरे को अच्छे से याद है कि 22 जनवरी थी, मेरी मम्मी का बर्थडे था। उसी दिन क्या होता है कि हमारा जो कॉलोनी है उसी दिन वहाँ के उस मंदिर की स्थापना हुई थी, तो वहाँ पे हम लोग भंडारा करवाते हैं। तो मैं भगवान के मंदिर में गया हूँ और वहाँ पे बोल रहा हूँ कि अच्छा जाए और जो भी प्रॉफिट होगा एक परसेंट मैं आपको दूंगा। और फिर मैं जैसे ही उठा हूँ मम्मी से बोला हूँ कि मम्मी देखना इस अगले महीने अपन कार लेने वाले हैं। तो मम्मी कभी ऐसे डीमोटिवेट नहीं करती थी, मम्मी ने बस स्माइल करी, चलो अच्छा है, हो जाएगा। और वो दो लाख रुपए मैं लगा देता हूँ अपने इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग, जो भी Dropshipping मैंने सीखी थी उसमें। वो दो लाख रुपए लगाने के बाद मेरे को सिर्फ पंद्रह सौ रुपये की सेल आती है। जो अभी तक सपने अपर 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 जा रहे थे, ऊपर जा रहे थे, अब वो बिल्कुल रुक चुके हैं। कहाँ गाड़ी, कहाँ घर, सब जा चुका है। और मैं दो तीन दिन बैठा हुआ हूँ कि क्या करूँ अब, और मेरे को मतलब मेरे लिए ऐसा लग रहा है कि ख़त्म हो गया सब, अब कुछ बचा ही नहीं है। तीन दिन बाद मैं रियलाइज़ करता हूँ यार कि कुछ बिगड़ा नहीं है मेरा, मेरे को आज भी खाना मिल रहा है, आज भी घर वाले फ़ीस भर ही देंगे। ऐसा मैंने कर लिया था कि टेंथ के बाद मैं थोड़ा पैसे कमाने लग गया था कि इलेवेंथ में ना मैं स्कूल की फ़ीस लूँगा, ना ट्यूशन फ़ीस लूँगा, ना आने जाने का खर्चा लूँगा, ये मैंने बना के रखा था। तो अब बस यही था कि ठीक है, अब मेरे को घर वालों से पैसे लेने पड़ सकते हैं, फिर तो अभी तक मैं स्कूल की फ़ीस खुद भर रहा था। तो जस्ट सोचा और फिर वहीं पे आया कि यार पाने के लिए तो बहुत कुछ है, मैं वापस मेहनत चालू करता हूँ, खोने के लिए कुछ भी नहीं बचा है जीवन में। और मेरे को एक अंदर से आया कि यार इस Dropshipping बिजनेस ने अगर मेरे से दो लाख रुपए लिए हैं तो मैं इसी से पैसे निकालूंगा। अभी तक जो बंदा एडिटिंग करा रहा था उसका इतना अच्छा चला नहीं, तो उसने भी उधर से पैसा आना भी मेरा बंद हो चुका था। अब मैं चालू करता हूँ Dropshipping सीखना एक्चुअल में कि और क्या वेज है इन्फ्लुएंसर मार्केटिंग के अलावा। तो यहाँ से मुझे पता चलता है फेसबुक एड्स। फेसबुक एड्स मेरे पास जो दो सौ दो सौ रुपये थे वो अब बढ़ चुके थे, मेरे को कुछ चार सौ रुपये मिलने लगे थे, जो मैं लोकल सर्विस करता था, जो मैं वीडियो शूटिंग करता था, जो मैं एडिटिंग करता था, वहाँ से मेरे को पैसे आते थे। और मेरे को अच्छे से याद है मेरे पास सत्रह सौ अस्सी रुपये थे अकाउंट में। मैं बारह सौ अस्सी रुपये के ऐड चलाता हूँ और उससे मुझे चौबीस सौ रुपये की सेल आ जाती है। और मेरे को एक्चुअल लगता है कि ओके अब ये टाइम है वापस ऊपर उठने का। मैं बस थोड़े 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 पैसे लगाते जाता हूँ, जो आता है उसको मैं वापस लगाता हूँ और मैं एक्चुअल में फेसबुक एडवर्टाइजिंग के थ्रू Dropshipping सीख जाता हूँ। सो मैं यूएस में बहुत सारे स्टोर्स चलाने लग गया, मैं हज़ार डॉलर तक हिट करने लग गया। अब मेरा थोड़ा सा स्टेबल चल रहा था। अब जो इंस्टाग्राम पे मैंने हाईलाइट बनाई थी कि मेरे पास आईफोन है, मैकबुक है, तो लोग रिप्लाई करने लगे, जो मेरे फ्रेंड्स थे वो मेरे को रिप्लाई करने लगे कि करता क्या है। तो मैं उनको बताने लग गया कि एक Dropshipping रहती है, ऐसा ऐसा रहता है, पूरा मॉडल बताने लग गया कि चाइना से प्रोडक्ट सेलेक्ट करना है, एक शॉपिफाई पे आपको वेबसाइट बनानी है और यूएस में ऐड चला के आपको प्रोडक्ट सेल करना है, बहुत ईजी है।
तो वो बोलते थे क्या तुम मेरे लिए कर दोगे? मैंने बोला हाँ, तो मेरी आप स्टोर ले लो थर्टी थाउजेंड रुपीज़ में, उसमें इतना रेवेन्यू है, मैं आपका ऐड भी सेटअप करके दे दूँगा। तो उस टाइम मैं एक विनिंग प्रोडक्ट ढूंढता था, उसको चलाता था और वो स्टोर मैं बना बना के लोगों को सेल करने लगा और वहाँ से मेरे अंदर बहुत सारा पैसा आने लग गया, कैश रिच हो गया मैं कि अब मेरे पास पैसा आता था तीस हज़ार पचास हज़ार रुपये के मेरे स्टोर्स बिकते थे, जो वेबसाइट रहती थी वो बिकने लगे। वहीं पे मेरे दिमाग में आया कि यार मेरे को फेसबुक एड्स बहुत अच्छे से आने लग गया है, शॉपिफाई बहुत अच्छे से आने लग गया है, Dropshipping मॉडल क्या है वो बहुत अच्छे से आने लग गया है, क्यों ना इसका कोर्स बना दें। तो वहीं पे मैं एक फेसबुक एड्स का कोर्स बनाता हूँ, उसके एड्स रन कर देता हूँ और वो कोर्स आज पैंतीस हज़ार लोगों से ज़्यादा लोगों ने खरीदा, जिसमें से हज़ार लोग दस लाख रुपए से ज़्यादा रुपए का revenue generate कर चुके हैं। अब मैं तो चला रहा था अपने कोर्स के ऐड, और क्योंकि वो मेरे पास डोमेन एक ही था Adymize डॉट कॉम, तो लोग Adymize डॉट कॉम पे आए और उनको लगा कि ये एजेंसी, और उन लोगों ने मुझे मैसेज करा कि आप मेरा ऐड चला दो, और मुझे पता ही नहीं था कि फेसबुक एड्स की भी एजेंसी चल सकती है। जो ऑडियंस थी उसने ही मुझे बताया कि मेरी पावर क्या है, आप किससे पैसे कमा सकते हो। मैं फर्स्ट प्रोजेक्ट उठाता हूँ बीस हज़ार रुपये का, क्योंकि उस टाइम मैं बहुत फेमस सा हो रहा था कि बहुत सारे एड्स चल रहे थे। फर्स्ट प्रोजेक्ट आया बीस हज़ार का, सेकंड क्लाइंट आया, मैंने उसको थर्टी पिच करा, उसने थर्टी थाउजेंड मुझे पे करे। थर्ड आया रियल एस्टेट का था, मैंने कहा भैया इसमें तो बहुत मेहनत लगती है, forty five thousand plus G S T, उन्होंने मुझे forty five thousand plus G S T pitch करा। वहाँ से एक एजेंसी बिजनेस की चालू हो गई थी और एक्चुअल में मेरे पास अब पैसा आने लग गया था। जब मैं सत्रह साल का था, एक लोअर Middle class family के लिए कार लाना बहुत बड़ी बात होती है। जब मैं सत्रह साल का था, जब किसी का ड्राइविंग लाइसेंस भी नहीं बनता, जब मैं अपनी पहली कार लेके आ गया था। और घर वालों का यही था कि देख तेरे पास आज तो पैसा आ रहा है, क्या कल पैसा आएगा, क्या ईएमआई भर पाएगा? तो मैंने वापस वही अप्रोच लगाई कि वर्स्ट के सिनेरियो सोचते हैं, नहीं आएगा पैसा, ईएमआई नहीं भरूंगा, बैंक वाले ले जाएंगे, वापस स्कूटी पे घूमेंगे। तो ऐसे करके मेरा आगे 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 बढ़ता रहा, जहाँ पे मैंने रिस्क बहुत ज़्यादा लिया और वर्स्ट के सिनेरियो सोच के मैं डिसीजन मेकिंग डिसीजन मेकिंग करते रहा। आज से तीन चार साल पहले मैं जोश टॉक में देखा करता था, जहाँ से मैं मोटिवेशन जोश लिया करता था कि मैं लाइफ में क्या कर पाऊँ, और आज मैं उस प्लेटफॉर्म पे हूँ। तो मेरे को लगता है कि एक फर्स्ट चैप्टर मैंने कंप्लीट करा है। आज की एज में हम ये सोचते हैं कि हमें मर्सिडीज लेनी है और सेकंड थॉट पे यही सोच लेते हैं कि कैसे लेंगे। कभी भी आप अपने आप को कम नहीं समझो, आप अगर सोच सकते हो तो वो अचीव कर सकते हो। Thank you.
अगर आप इस टॉक के एंड तक पहुंच चुके हैं तो मैं आपको जोश Talks का एक दूसरा रूप भी दिखाना चाहता हूं, जिससे मैं काफ़ी देर से जुड़ा हुआ हूं और मुझे बहुत बहुत ज़्यादा पसंद है कि वो क्या कर रहे हैं। जोश Talks ने एक नया ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है जोश Skills. अब वो नया नहीं रहा, काफ़ी टाइम से है, लाखों लोग उसको अब यूज़ करते हैं। और जोश Skills पे आप अपनी ज़िंदगी के लिए कोर्सेज ढूंढ सकते हैं।
वो कोर्स नहीं जो आपको physics, chemistry, commerce, business studies पढ़ाएंगे, वो कोर्सेज जो आपकी जिंदगी में आपको कैसे जीना चाहिए वो सिखाएंगे। मैंने खुद जो Skills पे बहुत सारे कोर्सेज बनाए हैं, पब्लिक स्पीकिंग पे, इमोशनल क्राइसिस कैसे हैंडल किया जाए, अपनी पर्सनालिटी कैसे डेवलप की जाए। हर एक कोर्स में डेली क्विजेज हैं, एक्सरसाइजेज हैं, एक बहुत ही खूबसूरत कम्युनिटी है जो आपको सपोर्ट करेगी, आपको इनकरेज करेगी। आज ही डाउनलोड करें जोश Skills का ऐप और उनके कोर्सेज एक्सप्लोर करके अपनी जिंदगी को आगे बढ़ाएं।